हलो वाट्स आप गाईज मैं इम इस्पिनोद बादुतापा और आज हम इस्पिनोद देखेंगी नमबर एंड ग्लोबल मेथट्स इन ये शिक्स इन हिंदी तो चले गाईज शुरू करते वीडियो को सुरू करने से बहले गाई साब लोगों के क्विक अपडेट देना आज हम फाइनली देखने वाले हमारा लास्ट वीडियो ऑन एकमाई स्क्रिप्ट या जिसको हम बोलते हैं modern जावस्क्रिप्ट इन हिंदी तो देखें क्या इसको नमबर मेथट्स भी कह सकते हो बट मैंने नमबर एंड ग्लोबल भी रखा क्यूंकि इसमें यह जो दो आपको दिखाई दे रहा है that is your global के अंदर भी आता है and number के अंदर भी आता है तो देखेंगा इस क्या होता ही है आप देख सेकते हो we have isfinite method then is not a number method and then we have number.isinteger method तो सबसे पहले हम देख ले तो what is isfinite method तो यह जो global method that is isfinite method returns false if the argument is infinity or not a number अब isfinite,finite number हमने पढ़ागा है इस बच्पन में हमने math में पढ़ा what is infinite and what is finite number ठीक है तो यह simple वो ही check करा कि जो भी number आप पास करे हो that is finite number और not simple यह ही है अगर है तो true return करेगा else false return करेगा अगर आपका वो जो value है वो infinite value था या तो not a number था ठीक है and then we have ठीक है पहले अब हम यह देख लेते इन तीनों को मैं कर देता हूं comment आउट एक second comment और इसको भी मुझे पहले तो comment करना पड़ेगा and इसको भी मैं कर दता हूं comment and don't worry हम एक एक practical अच्छे से समझेंगे first we will see what is is finite ठीक है तो आप देख सेकते इसको मैंने already save करके रखा by number.html के नाम से तो let num is is equal to 5 में से 5 लिग देता हूं and console.log करता हूं यहां पे और मैं यहां पे लिग देता हूं guys is you know f and capital लिखो finite इस तरी किसे and in between the parenthesis is parenthesis के एक second में इसको जूम करना चाहरा हूं और यह ठीक है अब आप देख सेकते हूं यहां पर प्रॉपर्ली अब मुझे यहां पर यह वेरेवल का नाम पास करना है नहीं तो मैं directly चाहिए तो number पी पास कर सकता था इसा कुछ नहीं है इसको मैं कॉपी फाइल पास करता हूं अपने ब्रॉजर पर जाता हूं और आपको दिखाता हूं तो काई साप देखो कि एक सेकंड कंसोल में जाना पड़ेगा सो थी टू वान एंड भूंगा इस आप देख सेकते हूं क्यूंकि 5 एक मिनिट नमबर है और लेट से यह और इस यह भी आपका टू क्यूंकि जब तक आप इसको देख पारे हो गिन पारे हो इसमें सो फिनिट है लेकिन अब इंफिनिटी नमबर का होगा जब आप लिखोगे इस तरी के से इंफिनिटी ठीक है कंट्रोल है सेफ करता हूं वेसिकल आपको अगर यह मालूम था कि नीच अगर आप लिख दो कि नॉट अन नमबर मलब जो की नमबर ही नहीं तो अगर नमबर ही नहीं तो फिनिट कैसे होगा राइट सो युल गेट फॉल्स अब एक और चीज़ देखते है अगर यहां पर मैं लिख देता हूं एक कुछ भी लिख दू सपोज यहां पर यहां पर देख लेते हैं आगेन विख फॉल्स अब एक और चीज़ देख लेते है डाइट इस नेगेटिवस और फाइब तो आ चुका था तो यह जो वाइनस फाइब यह इनुट है यह फिनिट है यह इनुट नमबर है बलब माइनस फाइब इसको भी हम एक इंक इन्टिजर बोल स तो इसके अंदर एक मैथट की तरह आ चुका है तो आप चाहे तो और यूनो बैटर तरीके से कि हाव वह सबसे पहले तो आप यह बोलो कि मेरा में जो यह चेक करने जा रहा हूं वह एक नंबर ही होना ची एंद उसमें आपको चेक करना है कि वह यह वह नंबर फिनिट है या नहीं तो इस तरीके से आप आपका यह तू दिखाई दे रहा है तो यह बहुत यूसफूल रहेगा हमारे लिए है कि नहीं क्योंकि आप हम स्पेसिफिक बोल रहे है नहीं अब सिप नंबर को ही चेक करो तो कंट्रोल है सेप करता है और रिफ्रेस करूंगा फॉल्स क्योंक इस नमबर है सो यह जो है यह आपका ग्लोबल मेड़ड भी है एंड इस नाव इंटोडिएस इन नमबर में ब, बीनमबर उब्जक्ट में भी करतें है नाबर ऐद पा यो इस्म सस्पी नुत है जो आपके लीएगं अनदल मेठोट सब पाता दूंग नियो रहे इस Самेड के ह तो वह number method भी कहला है जाएगा बट यह एक global individual method भी है जिसको आप directly use कर सकते है तो यह क्या करता का it returns true if the argument is not a number मतलब आपने कोई variable को check करना चाहा और उसकी जो value है अगर वो number नहीं है तो यह true होगा else false मतलब अगर number है तो false अगर number नहीं है तो true ठीक है तो क्या होता है मैं आपको बताता हूँ यह जो है इसको मैं हटा देता हूँ ठीक है simply अब मैं जाता हूँ इस तरह के से console console.log अब is not a number and then मुझे लिखना है parenthesis और यहां पर बस मुझे variable को pass कर देना जिसको मुझे check करना है अब मुझे बता हूँ यह number है या या नी obviously यह एक number है तो इसकी output के आएगी false क्योंकि यह अगर number नहीं होता तो ही यह true देगा else यह false देगा हमेशा तो आप देख सकते हैं we have false क्यों क्योंकि यह एक number है that's the reason हमें false मिला अगर यहां पर मैं लिख देता हूँ सिंप्ल इस तरी किसे कोई भी जैसे अपना नाम लिख दू विनोद इस तरी किसे अब यह एक string है तो क्या यह number है देखते है ठीक है अब यहां पर क्या आएगा obviously true क्यों क्योंकि यह number नहीं है अगर आपको कोई ऐसा validation मिल गया है यहां पर आपको चेक करना है कि वहां पर एक भी number नहीं आना चाहिए only number को छोड़के जो भी आ लेकि number नहीं आना चाहिए तो वहां पर आप इसको use कर सकते है बहुत simple या तो simple mobile नंबर पर आप यूज कर सकते हो कि यह number है या किसी ने mobile नंबर पर गलती से कुछ string डाल दिया तो यह directly वहां पर true आ जाएगा इस नम नम की वेरेबल को यह जो not a number value एसाइन कर रहा हूं ठीक है सो क्या आता अब देखते क्या यह number है या नहीं और गाइस यह आपको मिलेगा true क्यों क्योंकि यह खुद बोल रहा कि मैं number नहीं हूं इसी तरीके से अगर लेट से मैं infinity पी पास करी देता हूं इस तरीके से ठीक है यह बहुत उसफुल एंड से भी इतने नहीं अगर मैं आपको बता हूं कि आप इसको number के अंदर भी उसकर सकते हो number dot is not a number ठीक है अब एक चीज़ नोटिस करो कि जब अल्रेडी वह global में हमें present है global as a global method हमें वह मिल रहा तो number dot is an an q लिखू मैं मैं आपको बता दो सब अब मैं यहां पर लिखता हूं बीनो तो अगर आपको याद होगा कि यह जो है यह number नहीं है यह से में true आ गया तो अब इससे में क्या था ठीक है वह देखते है अब हमें false आ रहा है आपको समझा क्या हो यहां पर यहां पर में जाता हूं copy करता हूं यहां पर जाता हूं अब यह जो है मैं हटा रहा हूं लेकिन इस case में हम एकदम deep में चलेगे कि सबसे पहले तो जो भी हम चेकर है वह number ही होगा और उसमें भी वह number है या नहीं यह चेक कर तो obviously यह पहले category में false आ गया कि यह तो number है ही नहीं तो क्या ही चेक करना so that's the reason का इससे false आ गया तो आपको difference पाता चलेगा कि अगर अगर यह method आप यूज करोगे और कोई string value आगर आप पास करो that result will be your false और अगर आप directly global method यूज करो तो बहुत easy है कि यह number है या नहीं है अगर है तो false अगर नहीं है तो true obviously यह number नहीं that's the only reason हमें यह पर true आए तो इस तरीके से आपको देखना है कहां क्या आ रहा है and आपको बस अपने हिसाब से इसका यूज करना है तो इसको भी मैं कमेंट आउट कर देता हूँ and last we will see number.is integer अब यह जो होगा इसे global method के अंदर नहीं it means अब directly इसको is integer और कोई value पास नहीं कर सकते अगर आपको यह method यूज करना है you have to write number object पहले then dot and then यह यूज करना है ठीक है बाकि यह दोनों क्या थी global भी यूज कर पा रहे था हम number object के अंदर भी as a method इसको इंट्रेडिस करवाए गया था so number is integer बस अब यह है कि जो भी number आप पास करें वो number integer है या नहीं अगर है तो true else false इतना simple अब इसको मैं हटा देता हूँ अब let num is is equal to 5 में पास कर रहा हूँ ठीक है यहापर मैं लिख देता हूँ console.log कुछ तो spelling रॉंग हो है dot log अब यहाँ पे मैं वो num पास कर रहा हूँ लेकिन उससे पहले मुझे यह number object यूज करना पड़ेगा number यह object नहीं बनाना है number so number dot वो variable का नाम पास कर दो ठीक है and वहाँ पे बस आपको value पास करना एक second num नहीं is integer रहा integer perfect in t and spelling यह अच्छे से रखो i capital होना ची कैमल केस हो रहा है यहाँ पे and then मैं लिख रहा वो वो वेरेवल पास कर दिया मैंने basically control है save करता हो तो number dot is integer क्या यह जो five है वो integer है यानि सब्सक्राइब का इस integer क्या होता है integer मतलब negative 3 negative 2 negative 1 then 0 अपने 1 2 अपने पढ़ा है कि नहीं ऐसे 1 2 3 4 यह हमने पढ़ा है तो यह आपका integer होता मतलब कोई decimal value नहीं ची कोई fraction कोई float number नहीं ची negative वली चलेगा लेकिन dot नहीं आना ची है ठीक है dot के बाद कोई point नहीं आना ची है so इस तरह किसे मैं लिखता हूँ यहाँ पे जाता हो 3 2 1 and boom guys that is true so guys आप देख सकते हो कि हमें true मिल चुगा अब let's say minus 5 करता हो तो क्या होता so 3 2 1 and boom guys again it's true क्यों क्योंकि वली negative है but यह एक इंटीजर लेकिन और जैसे में ठीक है उससे पहले let's say 0 के obviously 0 is also an integer ठीक है अब अगर यहाँ पे मैं लिख दू 5.1 तो guys अब यह क्या है यह आप इसको फ्लोट बोलोगे लेकिन यह इंटीजर है या नहीं so guys this integer नहीं है क्योंकि decimal अगर आगया यह point आगया वो फिर आपका float के लाए जाएगा तो यह आपका integer के अंदर नहीं आता तो आप इस तरह किसे चेक कर सकते कि जो variable में जो value pass किया जा रहा क्या वो decimal है या नहीं है क्या वो integer है या नहीं तो guys यह सब जितने भी आज हमने देखे यह बहुत यूसफुल है वैलिडिशन में बहुत काम आने वाला करूँ सबसे पहले notification आपको मिल जाओ और आपको खुछ से manually सर्च ना करना पड़े कुछ भी डावट हो तो बे फिगर हो के नीचे comment कीजिए मैं आपको जरूर हल्प करूँगा so till then guys thank you so much take care